उंगलियां चाटते रह जाएंगे इस तरीके की dal की रेसिपी बताऊंगी। और सबसे अच्छी बात है, कोई कुकर की ज़रूरत नहीं है। जिसने कभी dal नहीं बनाई वो भी बहुत ही आसानी से इसे कढ़ाई में बना पाएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे बनाई है।
अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को भी फॉलो करें।
इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने टोटल एक कप dal का इस्तेमाल किया है, लेकिन दोनों को आधे हिस्से में बांटा है। आधी है मूंग की dal और आधी है मसूर की dal, येलो वाली और ऑरेंज वाली। आप चाहें तो इसके बजाय अरहर की dal, जिसे तुअर की dal भी कहते हैं, वो भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर इन दालों को मिक्स भी कर सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगता है वैसे। ये सारी ही दालें बहुत ही स्वादिष्ट होती हैं और ये बहुत पौष्टिक होती हैं, बहुत टेस्टी बनती हैं। और जिस तरीके से मैं आज आपको बताऊंगी उस तरीके से आप बनाएंगे तो सचमुच उंगलियां चाटते रह जाएंगे। अब इन दोनों दालों को मैं अच्छे तरीके से धो लूँगी तीन चार पानी में। और कभी भी कोई भी dal बनाएं आप, भले उड़द की dal हो या चने की dal हो या कोई भी dal हो, एक बात का आपको ध्यान रखना है कि धोने के बाद उसे कम से कम आधा घंटा भिगोएं। उससे जो dal की न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है, जो ताकत होती है, वो बढ़ जाती है। आपके शरीर को जितनी ताकत एक dal ने देनी होती है उससे ज़्यादा देती है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। तो धोने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी मैं और इसे आधे घंटे के लिए ऐसे ही भिगो दूँगी। अगर चने की dal है या उड़द की dal है या मूंग की dal है जो साबुत वाली होती है, तो आधा घंटा नहीं, ज़्यादा देर के लिए भिगोएं ताकि वो जल्दी गल जाए जब आप उसे गैस पर रखते हैं। तो चलिए अब देख लेते हैं। आधा घंटा यहाँ पर हो चुका है। अब मैंने dal को कढ़ाई में डाल दिया है। आप जिस चाहे उस कढ़ाई में डाल दें। अब जितनी dal है उससे चार या पाँच गुना पानी ऊपर से डाल दें आप, और उसके बाद में हाई फ्लेम पर इसे थोड़ी देर के लिए बॉईल होने दें। जब इसमें बॉईल आएगा तो आप देखेंगे, आप कोई भी dal का इस्तेमाल करें, एक सफ़ेद झाग उसके ऊपर आ जाती है। बहुत ज़रूरी होता है कि आप उस झाग को निकालें। इससे स्वाद में तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ना अच्छा होता है ना बुरा होता है, लेकिन वो dal आपके पचने के लिए बहुत अच्छी हो जाती है, आपके स्टमक पर कम हैवी होती है, हल्की हो जाती है। तो इस काम को ज़रूर करें। ऐसा करने से आपको कोई भी dal खाने से एसिडिटी नहीं होगी। अब dal की झाग मैंने निकाल दी है। अब सीधा ही इसके अंदर मैंने एक टमाटर है बड़ा वाला, उसे छोटा-छोटा कट कर लिया है। एक छोटा वाला प्याज है उसे भी कट कर लिया है, और तीन चार हरी मिर्चें हैं उसे बीच में से ऐसे काट दिया है, छोटे टुकड़े नहीं किए हैं ताकि खाते वक्त जिसको नहीं पसंद है वो उसे निकाल सके। बॉईल की हुई dal में, मतलब अभी बॉईल आया है उसके ऊपर, पहले से नहीं बॉईल हुई है, सिर्फ झाग निकाली है, उसमें ये सारी चीज़ें डाल दें। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी और साथ में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक कम ज़्यादा हो जाए कोई बात नहीं, बाद में एडजस्ट हो जाएगा। बस अब इन सारी चीज़ों को आपको एक साथ बॉईल होने देना है। अब कितना देर बॉईल करना है वो आप पे डिपेंड करता है, आपको dal को कितने गलाना कितना है। कुछ लोगों को एकदम गली हुई पेस्ट बनी हुई dal पसंद है, कुछ लोगों को थोड़ी सी खड़ी खड़ी dal पसंद है, मैं उनमें से हूँ जिसको खड़ी dal पसंद है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितनी देर से बॉईल करना है। बॉईल करते वक्त पूरे चांसेस हैं कि पानी उबलकर बाहर आ सकता है, इसलिए आप मीडियम फ्लेम रखें, थोड़ा हाई मीडियम लो मीडियम, जैसे में मतलब आपका बर्तन कितना बड़ा है उस हिसाब से आपको फ्लेम रखनी है ताकि पानी उबलकर बाहर ना आए। मैंने ढक्कन लगा दिया है। ढक्कन लगाने से आधे टाइम में गल जाती है। अगर दस मिनट लगने होंगे तो पाँच ही मिनट लगेंगे इसे गलने के लिए।
तो चलिए अब मैंने ढक्कन निकाल दिया है, बहुत अच्छी तरीके से गल गई है। इस स्टेज पे अगर आपको पानी कम या ज़्यादा लगता है तो आप ऊपर से और पानी डाल सकते हैं अगर आपको पतली करनी है, लेकिन पानी ठंडा ना डालें, उसे बॉईल करके गर्म पानी ऊपर से डालें। मुझे बिल्कुल ठीक लग रही है, पानी की और ज़रूरत नहीं है, आपको लगे तो आप ऊपर से डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर एक ऐसा मज़ेदार तड़का लगाएंगे जिसे लगाने में लगेंगे सिर्फ दो मिनट, लेकिन स्वाद ऐसा बढ़ जाएगा कि आप उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे। तो सबसे पहले एक दूसरे पैन में मैंने थोड़ा सा तेल गरम कर लिया है, दो या तीन छोटे वाले चम्मच है। इसके अंदर डालेंगे राई। राई सबसे पहले डालें जब तेल अच्छे तरीके से गर्म हो जाए। ये जो राई है अच्छे तरीके से चटकनी चाहिए, फूटनी चाहिए। जब सारे दाने फूट जाएं तब हम इसके अंदर ज़ीरा ऐड करेंगे। राई और ज़ीरे का किसी भी दाल में बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है, तो इसे डालने में कोई कंजूसी ना करें। एक चुटकी भर हींग डाली है, डाइजेशन के लिए अच्छी होती है। अगर आप बिल्कुल भी लहसुन नहीं यूज़ कर रहे हैं तो दो चुटकी हींग डाल लें। मैं यहाँ पे लहसुन डाल रही हूँ, चार कलियाँ, सिर्फ गिन के चार कलियाँ मैंने लहसुन को क्रश कर लिया है। अब इन सारी चीज़ों को पका लेंगे। लहसुन का कच्चा स्वाद बिल्कुल नहीं आना चाहिए दाल में, तो इसे ब्राउन करेंगे, ब्राउन होने तक पकाएंगे। एक मैंने ऐसे ही आ, मिर्ची डाल दी है लाल वाली, इससे स्वाद भी आता है और देखने में भी दाल बहुत अच्छी लगती है। एक हरी मिर्च भी डाल दी है बीच में से स्लिट करके। अब जो लहसुन है वो भी ब्राउन हो गया है, राई जीरा हींग हमारी अच्छे तरीके से चटक गई है। अब इसमें डालेंगे कड़ी पत्ते, बहुत अच्छा स्वाद आता है। अगर आपने नहीं यूज़ किया है दाल में तो इसे ज़रूर डालें। और उसके बाद में अब हम सूखे मसाले डालेंगे, क्योंकि दाल को बॉईल करते टाइम हमने सिर्फ नमक और हल्दी डाली थी। ये गरम मसाला है जिसमें ज़ीरा धनिया पाउडर है, काली मिर्च का पाउडर है और थोड़ा सा दाल का कलर अच्छा करने के लिए मैंने यहाँ पे देगी लाल मिर्च डाली है। अब ये बढ़िया सा तड़का लग गया है। आप लोग नॉर्मली दाल में डालते होंगे धनिया, मैं दाल में डालती हूँ कसूरी मेथी। आपने देखा मैंने एक चम्मच भर के कसूरी मेथी डाली यहाँ पे लास्ट में, क्योंकि कसूरी मेथी बहुत जल्दी जल जाती है तड़के में, इसलिए एंड में डाला है। कसूरी मेथी डालते से ही ये सारा तड़का हम दाल में उलट देंगे और ये दाल अगर आप खा के देखेंगे आपको इतनी पसंद आएगी, ये इतनी टेस्टी बनती है। ख़ास तौर ये चावल के साथ बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। अगर आपने इस तरीके से दाल कभी ट्राई नहीं की है तो ज़रूर ट्राई करें। आप रेस्टोरेंट, ढाबा, होटल जो बोलो वो सारी दाल भूल जाएंगे। और और स्वाद बढ़ाना है तो इसके ऊपर घी या मक्खन डाल दें, फिर तो बस सोने पे सुहागा हो जाएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं।